Welcome back to channel. कैसे हो आप सब? होप कि आप सब सेफ हो गए। आज की 20 मिनट रिवीजन सीरीज के अंदर हम चैप्टर करने जा रहे हैं, वो करने जा रहे हैं यहाँ पे बहुत ही प्यारा chapter work energy and power. तो फटाफट चैप्टर को शुरू करते हैं। नए चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों में शेयर कर दो, मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में फटाफट जाकर फॉलो कर दो। इसके जो NOTES हैं आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है सबसे फर्स्ट, वहाँ जाके क्लिक करो, आपको इसके NOTES मिल जाएंगे। हमारी NOTES यहाँ पे नीट एंड कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स और साथ साथ यहाँ पे स्कूल के एग्जाम्स में आपके हमारे ही कॉन्सेप्ट्स के बेसिस पर यहाँ पे आपके क्वेश्चंस आ रहे होंगे। तो फटाफट NOTES को जाके चेकआउट करो, भागो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, बहुत फायदा करने वाले। इस वीडियो को शुरू करते हैं, सब्सक्राइब करना ना भूलें। फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक क्या है? पहला टॉपिक है भाई वर्क डन क्या होता है। आप सबको पता है कि energy transferred is equals to the work done. कितनी आपकी एनर्जी ट्रांसफर हो रही है उसको हम कह रहे हैं वर्क डन। ठीक है, आप अगर आपका और फॉर्मूला इसको फॉर्मूला वाइज में करूं तो that is force into distance moved in the direction of the force, मतलब एफ इंटू एस। डिस्टेंस हमने कौन सा लिया है? Moved in the direction of the force. जिस हमने जिस डायरेक्शन में फोर्स लगाई है उसी में यहाँ पे डिस्टेंस यहाँ पे हमने लिया है। Work done by constant force, मैंने ऑलरेडी आपको फॉर्मूला बताया, F dot S and dot product में आपका क्या होता है? कॉस थीटा आता है, मतलब F dot S that is F S cos theta, क्योंकि आपका एक स्केलर क्वांटिटी है, इसकी एसआई यूनिट आपकी न्यूटन मीटर पर जूल हो गई। अब हम बात करते वाले थे, हमने एक सिंगल फोर्स की बात करी, अगर मल्टीपल फोर्सेज आ गए तो यही आपका वर्क डन आपका ऐड हो जाएगा for F one dot S, F two और F two dot S, F three dot S, और ये आपके जितने आपके फोर्सेज हैं वो हो जाएगा। ये मैं क्या बता रहा हूँ, वर्क डन नेट निकाल रहा हूँ, that is W one plus W two plus W three और डॉट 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 जितने आपके वर्क डन आपके अपने फोर्सेज पे हम देख रहे हैं। ठीक है, work done by a force आपका पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है और आपका जीरो भी हो सकता है। बट अगर मैं बात करूँ work done by a variable force, variable force की बात करूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे वेरिएबल फोर्स है तो यहाँ पे डी एस ले रहे होंगे। इसे बी पॉइंट पे जाने की हम बात कर रहे हो, हमने यहाँ पे इस पॉइंट पे हम अगर बात करें, यहाँ पे एफ फोर्स लग रहा है, तो उस केस में आपका क्या होगा, D W is equals to F dot D S. ये हमने डिफरेंशियल फॉर्म में लिया, बहुत बार आपसे पूछा भी जाता है। बट अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि total work done in going from A to B, जो मैंने आपको दिखाया, तो क्या होगा आपका वर्क डन ए से बी जाने में क्या होगा, एफ डॉट डी एस। आपने अगर इंटीग्रल फॉर्म में लेना चाहो तो ए लिमिट हो गई और आपकी बी लिमिट हो गई। अगेन ये आपकी आपने कॉस थीटा के टर्म्स में लिख लिया। ठीक है, ये याद रखना, area under F S graph, F और एस के ग्राफ अगर मैं लूँ, उसके आपके कर्व के अंदर आपका जो उस ग्राफ का आपको जो एरिया होगा वो आपको यहाँ पे वर्क दे रहा होगा। ठीक है, चलिए अब इसके कुछ एप्लीकेशन समझ लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे आपकी पहली एप्लीकेशन की बात मैं बात करूँ, यहाँ पे आपका एक मास m है, इसका आपका वेट नीचे लग रहा होगा mg, है ना, ऊपर आपकी टेंशन T लग रही होगी। मान लो इसका एक्सेलरेशन ऊपर a है, यहाँ पे वर्क डन कितना होगा, टोटल आप नेट फोर्स निकालो, that will be equals to m G plus A into H. ये आपका हो रहा होगा वर्क डन इस केस के अंदर। अगर मैं बात करूं जस्ट यहाँ पे उल्टा आपका, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे आपका एम ए आपका ऊपर की तरफ यहाँ पे आपका लग रहा है फोर्स, तो यही आपका G minus A into H हो जाएगा, ऊपर आपका प्लस था। ठीक है, जस्ट अब आपको यहाँ पे एप्लीकेशन दे रखा है कि यार आपको इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। एनर्जी की बात करूँ, एनर्जी क्या होती है, एबिलिटी टू do work, मतलब आपकी क्या एबिलिटी है वर्क करने की, उसको मैं बोलूंगा एनर्जी। दो टाइप की एनर्जी होंगी, kinetic energy, potential energy. Kinetic energy आपको ऑलरेडी फॉर्मूला पता है, half M V square. What is the formula of kinetic energy? Kinetic energy is equals to half M V square. तो ये आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, कोई बड़ी बात नहीं है। और अगर आप उसको लीनियर मोमेंटम की टर्म्स में लिखना चाहो, that will be equals to P square upon two M, मतलब kinetic energy is equals to P square by two M. बहुत बार इस पर इससे आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसको मन में बना के चल लो, ये है आपका लीनियर मोमेंटम। तो लीनियर मोमेंटम के टर्म्स में भी आपसे काइनेटिक एनर्जी पूछी जा सकती है। तो ये आपका फॉर्मूला हो गया। अब मैं पोटेंशियल एनर्जी की बात करता हूँ, तो पोटेंशियल एनर्जी कुछ नहीं होता आपका चेंज। अगर मैं you to minus U one निकालूं यहाँ पे, तो F dot D R that is minus और work done, R one and R two मैंने यहाँ पे लिमिट्स ले रखी है यहाँ पे, ठीक है। आपको पता है एफ डॉट डी आर क्या होता है, आपको ऑलरेडी पता है वर्क डन होता है, तो वही आपकी पोटेंशियल एनर्जी होती है। मतलब change in the potential energy मैंने निकाला है, that is the work done, that is equals to the work done एक तरीके से, ठीक है। आइए पोटेंशियल एनर्जी कैसे कैसे हो सकती है, आपकी पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है, आपकी जीरो हो सकती है। जैसे आपका वर्क की बात करी थी मैंने, वैसे पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहे हैं। अगेन पोटेंशियल एनर्जी आपकी फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है? फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे आपकी डिपेंड कर रही होगी। अब स्प्रिंग फोर्स की बात करते हैं, बहुत पहले से आप पढ़ते आ रहे हो, that will be that is equals to minus of K X, आपको के पता है that is the spring constant, X आपकी कितनी यहाँ पे स्ट्रेच हुई है, ठीक है। तो उस केस में आपको वर्क डन का फॉर्मूला क्या आएगा, अब आपके फोर्स एफ हो गया है, that will be minus X D X, जो डी एक्स हमने डिस्टेंस लिए, बहुत आपकी एक छोटी सी डिस्टेंस ली जितना हमने यहाँ पे स्ट्रेच हुआ है, X one and X two यहाँ पे आपकी लिमिट्स हो गई माइनस, ठीक है। अगेन वही फॉर्मूला है आपका, है ना, वही फॉर्मूला है आपका एफ डॉट डी एस, वही फॉर्मूला है आपका F dot D S, but इस केस में आपका जो एफ है वो आपके यहाँ पे स्प्रिंग फोर्स की बात की गई है, जो कि आपको फॉर्मूला ऑलरेडी पता है, ठीक है। अब मैं बात करने वाला हूँ potential energy stored in a spring, very very important. ये फॉर्मूला हर बार इतनी बार पूछा गया है, ये आप प्लीज मन में बसा के चल लीजिए। मतलब final potential energy minus initial potential energy वो किसके इक्वल होगी, हाफ के एक्स स्क्वायर की इक्वल होगी। आपको सारी वैल्यूज यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन होंगी, आपसे इनिशियल पूछ सकता है, फाइनल पूछ सकते हैं, कुछ भी आपको घुमा के पूछ सकता है, तो इतनी बड़ा कुछ होने वाला है नहीं। पर सबसे इंपॉर्टेंट जो रहता है, जो कि मैंने हमेशा लिख रखा है, important to power infinity, that is work energy theorem. Work energy theorem क्या कहती है, that is work is equals to change in the kinetic energy, मतलब work is equals to change in the kinetic energy. Work done by all the force acting on a body is equals to is equals to the change in its kinetic energy. याद रखना ये फॉर्मूला हो गया है ना। आपको पता है काइनेटिक एनर्जी का formula half M V square, तो half M V square minus U square हमने चेंज देखा है, फाइनल माइनस इनिशियल हमने करके यहाँ पे रख रखा है, तो यहाँ पे हमने ये वाली वैल्यूज रख ली। अब टाइप्स ऑफ इक्विलिब्रियम की बात करते हैं, आपके अलग अलग टाइप के इक्विलिब्रियम हो सकते हैं। एक आपका हो गया स्टेबल इक्विलिब्रियम। स्टेबल में आपका क्या होगा, D U by D X आपका स्टेबल इक्विलिब्रियम में आपका जीरो आएगा, बट अगर मैं आपके इसका डबल डिफरेंशिएशन करूँ D square U upon D X square, तो आपका पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको इस केस में पोटेंशियल एनर्जी सबसे मिनिमम देखने को मिलेगी। क्या याद रखोगे कि स्टेबल इक्विलिब्रियम आया तो पोटेंशियल एनर्जी सबसे मिनिमम हो गई, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम हुआ तो यहाँ पे आपका डबल डिफरेंशिएशन आप दोबारा करके देखोगे तो आपका लेस देन जीरो आ रहा है, मतलब नेगेटिव आपकी पोटेंशियल एनर्जी आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे आपको नेगेटिव देखने को मिलेगी और पोटेंशियल एनर्जी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम के केस में क्या होगी, स्टेबल में क्या थी, मिनिमम थी, तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम देखने को मिलेगी, ठीक है, मैक्सिमम आपको देखने को मिलेगी। यहाँ लिख देता हूं मैं, ठीक है, मैक्सिमम है इस केस में, ठीक है, आप मैं अनस्टेबल की बात करूं, अगर मैं न्यूट्रल की बात करूं, D square U upon D X square आपका जीरो आ जाएगा, मतलब पोटेंशियल एनर्जी आपकी कांस्टेंट हो जाएगी। डबल डिफरेंशिएशन आप करके देख रहे हैं। आइए पावर की बात करते हैं। पावर बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि स्केलर एक स्केलर क्वांटिटी है। Time of doing work, time of doing work that is known as power, है ना, पावर, ठीक है। D W by D T मतलब वर्क डन का डिफरेंशिएट करो आप with time with respect to time, तो पावर निकल के आएगा। आपको ऐसा यूनिट बचपन से पढ़ते आ रहे होगे, वॉट या फिर जूल पर सेकंड। सीजीएस यूनिट क्या होगी, अर्ग पर सेकंड। कभी कभी अर्ग पर सेकंड में दे दिया जाता है, कभी कभी हॉर्स पावर में क्वेश्चन दिया जाएगा वन हॉर्स पावर, तो याद रखना हॉर्स, एक हॉर्स पावर कितने वॉट के आपकी इक्वल होती है। ऐसा यूनिट ऑफ पावर क्या है, वॉट है, तो a one horse power is equal to seven forty six watt. आपका एक ऑब्जेक्ट है ये रहा, आप इसको सर्कुलर मोशन में यहाँ पे आप घुमा रहे हो, ठीक है, ऑब्जेक्ट दिख गया होगा, ये रहा, ये रहा आपका ऑब्जेक्ट, आधी कट गई यहाँ पे, ये आपको पिछले साइड में आ गई है, ये रही, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना टॉप मोस्ट पोजीशन में आपकी velocity under root G R होगी। मान लो ये रहा, इस पोजीशन, इस पोजीशन, इस पोजीशन और इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे अंडर रूट जी आर, इस पोजीशन पे under root three G R, इस पोजीशन पे under root three G R और इस पोजीशन पे under root five G R. ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, मैंने यहाँ पे यहाँ बना दिया, उसकी भी कोई लोड वाली बात है नहीं, ठीक है। आइए ट्रिक की बात करते हैं। ट्रिक मतलब साइन थर्टी सेवन आपसे कभी कभी पूछा जा सकता है इस, इस चैप्टर या फिर कहीं भी, तो याद रखना sine thirty seven is equal to three by five that is equals to cos 53, या फिर sine 53 is equals to four by five that is equals to cos 37। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करने वाले कोलिजन के बारे में। दो टाइप के कोलिजन आपको देखने को मिलेंगे, एक मिलेगा आपको इलास्टिक, एक आपको मिलेगा इन इलास्टिक। इलास्टिक कोलिजन में आपकी पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी दोनों कांस्टेंट रहती हैं, जबकि इन इलास्टिक कोलिजन में सिर्फ आपकी पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट रहती है, काइनेटिक एनर्जी आपकी कांस्टेंट नहीं रहती। ये क्यों बताया गया, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार एमसीक्यू में आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जा सकता है। दोबारा समझ लो, इलास्टिक में पोटेंशियल और काइनेटिक दोनों कांस्टेंट रहेगी, जबकि इन इलास्टिक में सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट रहेगी, काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट नहीं रहेगी। आइए कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन की, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का फॉर्मूला क्या है, V two minus V one upon U one minus U two. इस पर भी डायरेक्ट सवाल आता है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। V two, V one, U one, U two की वैल्यू दे रखी होंगी सारी आपको, बस आपको यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन निकालना होगा और डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा। इलास्टिक कोलिजन की बात करें, यहाँ के दो ऑब्जेक्ट्स ले लिए, you one speed से चल रहा है, you to speed से चल रहा है, एम वन मास है, एम टू मास है, ठीक है। आपके यहाँ पे दो आपके ऑब्जेक्ट्स ले लिए, you one you to की स्पीड हो गई। इसके बाद इनका कोलिजन हुआ, आप देख सकते हो उनका कोलिजन हुआ, ओहो उनका कोलिजन हो गया। इसके बाद इनकी we one speed हो गई, इनकी we to speed हो गई, मास तो उनका सेम रहेगा ही। इस केस में आपका फॉर्मूला निकल के आएगा V one is equals to, सीधा क्वेश्चन आता है कि we one कितनी होगी, we to after collision दोनों की स्पीड कितनी होगी, we one क्या आएगा, M one minus M two upon M one plus M two U one plus two M two upon M one plus M two into U two. बहुत बेसिक सी चीज़ है, ठीक है। अगर we to निकालना चाहूँ that will be equals to two M one plus upon M one plus M two U one plus M, M two minus M one upon M one plus M two U two. Just यहाँ पे अपोजिट कर दिया यहाँ पे चीज़ों को, तो वो आपको चीज़ समझनी है, ठीक है। देखो यहाँ पे आपके इसी चीज़ के साथ you one है, आपकी यही इसी चीज़ के साथ यहाँ पे you to है, इस चीज़ के साथ आपका you to गिरा हुआ है, इस चीज़ के साथ यहाँ पे आपका you one गिरा हुआ है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे चीज़ें बातें हैं, बस आपको यहाँ पे ढंग याद करने का ढंग बता दिया। अब हम बात करते हैं फटाफट से Numericals की। I hope कि तुम Numericals के लिए तैयार होगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये आ चुका है, ठीक है। Ball bounces to 80% of its original height, what fraction of the potential energy is lost in each bounce. कितनी पोटेंशियल एनर्जी लॉस्ट हो गई उसके हर एक बाउंस में, फटाफट बताओ, पॉज कर। चलिए फटाफट इसका सॉल्यूशन करते हैं। आइए, I hope कि तुमने अब तक सॉल्व इसे कर लिया हो। इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी अगर मैं बात करूं, इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी अगर मैं बात करूँ that will be equals to M G H, ये सबको बेसिक्स वाली चीज़ पता है, एम जी एच होगी, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी अगर मैं बात करूँ after the first bounce, after क्या, आफ्टर फर्स्ट बाउंस, वो कितनी होगी आपकी एम जी, और उसने 80% अपनी हाइट खो दी है, 80% ऑफ हाई, 80% ऑफ एच हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में इतना गिवन है आपका, मतलब आपका ये हो गया 0.80 एम जी एच, ठीक है। इसका मतलब आपके हर एक बाउंस में कितनी पोटेंशियल एनर्जी लॉस्ट हुई, ईच बाउंस में, वो आपकी हो गई 0.20 एम जी एच, ठीक है, 0.20 एम जी एच आपकी हो गई, है ना। फर्स्ट बाउंस के बाद 0.80 एम जी एच बची, तो मतलब 0.20 आपकी एम जी एच आपकी लॉस्ट हुई होगी। तो फ्रैक्शन कितना हो जाएगा, 0.20 एम जी एच, इनिशियल कितनी थी एम जी एच, काटो इसे, that will be equal to 0.20। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था, बस कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था, ये देखते आ जाता 0.20। आई होप कि तुम्हें समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारे लिए, simple pendulum of length 1 metre, uh, 1 metre has a wooden bob of mass 1 KG, ठीक है, 1 केजी है, 1 यहाँ पे मीटर यहाँ पे दे रखा है, is length struck by bullet of mass, ठीक है, बुलेट दे रखा है mass with speed of 2 to power 2 seconds, ठीक है, metre per seconds, height to which the bob rises before swinging back कितनी होगी। चलो तुम्हारे लिए सरप्राइज, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन हो गया सेकंड क्वेश्चन। इसके बाकी सारे क्वेश्चन हम आपके कराऊंगा मैं। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, जिनको नहीं पता हर 20 मिनट Revision सीरीज के आपका एक होमवर्क क्वेश्चन होता है, तो वो ये है। इसका फटाफट से आंसर कॉमेंट में लिख के बताओ, जो सही लिखेगा उसको मेरी तरफ से हार्ट मिलेगा। इसका करेक्ट आंसर और सॉल्यूशन मैं कॉमेंट में पिन कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, car of mass kgs moving with a speed of 18 kilometers per hour on a smooth road and colliding with a horizontally mounted spring of spring constant दे रखा है आपको इतना, ठीक है, के the maximum compression of the spring. चलिए इसको फटाफट पॉज करो, देख लो एक बार क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ फिर मैं। आई होप कि अब तक सॉल्व कर लिया हो, फटाफट इसका सॉल्यूशन देखते हैं। आइए let's see the solution of this question. सबसे पहले जो वी आपकी दे रखी है ना 18 किलोमीटर पर आवर, उसको पहले यहाँ पे मीटर पर सेकंड में कर लेते हैं। फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करो तो 5 मीटर पर सेकंड हो गया, ठीक है, 5 मीटर पर सेकंड हो गया आपकी वी। सबसे पहले आप चेंज कर लिया करो चीज़ों को, ठीक है। ये आपका हो गया 5 मीटर पर सेकंड। मैक्सिमम कंप्रेशन पे आपकी काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, है ना। मैक्सिमम कंप्रेशन पे, मैक्सिमम कंप्रेशन पे आपकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो आपकी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। क्या आपकी काइनेटिक एनर्जी कितनी है, half M V square. Potential energy कितनी है, हाफ के एक्स स्क्वायर, ठीक है। क्या निकालना है आपको, निकालना क्या है आपको, निकालना आपको है मैक्सिमम कंप्रेशन, मतलब आपको एक्स निकालना है। आइए हाफ से हाफ काटते हैं सबसे पहले। एक्स एम कितना आपका होगा, that is under root M by K into V, यही होगा। सारी वैल्यूज रखते हैं फटाफट एक्स एम में, मतलब रखते हैं यहाँ पे। मास कितना था, 1000 divided by 6.25 into ten to power three into five, आपका निकल के आएगा 0.4 इंटू फाइव, टू मीटर्स, ठीक है। आंसर आ गया आपका 2 मीटर्स, ठीक है। डायरेक्ट आपको जो क्वेश्चन में दिया था वही करना है आपको, मैक्सिमम कंप्रेशन में काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, तो 2 मीटर आपका मैक्सिमम कंप्रेशन आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन 4 आपसे कहता है two men with weights in the ratio four ratio three run up a staircase, time in the ratio, ठीक है, टाइम आपका बारह रेशियो वन दे रखा हुआ है, ठीक है, एंड वेट्स का रेशियो फोर रेशियो थ्री दे रखा है। तो ratio of the power of the first to that of second, power का रेशियो क्या होने वाला है उसके में? पॉज करो, बताओ क्या आंसर है, बताओ, बहुत आसान है। होप कि अब तक सॉल्व कर लिया होगा, फटाफट इसका सॉल्यूशन देखते हैं। आइए, power is equals to work upon time, मतलब अगर मैं इसको लिख सकता हूँ energy upon time, energy of time मतलब M G H upon time, है ना, M G H upon time, मतलब इसको मैं लिख सकता हूँ weight into H upon time, है ना, एम जी क्या वेट है उसका, या इंटू एच अपॉन टाइम, ये आपकी पावर हो गई, है ना। बस कुछ नहीं करना, अब P one by P two निकालना है आपको, यही करना है ना। Ratio of power first to that of second, first to that of second निकालना है। P one by P two is equals to S तो कट जाएगा, तो W one by W two into T two upon T one हो जाएगा। वेट का रेशियो कितने दे रखा है इनका, दे रखा है four ratio three, four ratio three, और ये कितने दे रखा है आपको, T one by T two दे रखा है आपको ट्वेल्व रेशियो वन, तो मतलब इलेवन रेशियो ट्वेल्व हो जाएगा ना, वो इलेवन रेशियो ट्वेल्व हो जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, इलेवन रेशियो नाइन, मतलब इलेवन रेशियो नाइन आपका आंसर आना चाहिए, इलेवन बाई नाइन आना चाहिए, बहुत बढ़िया, फिर इलेवन बाई नाइन डी हो गया। आई होप कि समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है water is flowing in a river at two metre per second, ठीक है, the river is fifty metre wide, ठीक है, रिवर आपकी पचास मीटर वाइड है, टू मीटर पर सेकंड से पानी तैयार आपका आप पे बह रहा है, has an average depth of five metre, ठीक है, the power, the power available from the current in the river, अच्छा तो आपकी कितनी पावर होगी करंट से जो वहाँ पे बन रहा है, डेंसिटी ऑफ वाटर आपको ये गिवन है, ठीक है, अब डेंसिटी गिवन है मतलब डेंसिटी से कुछ रिलेटेड तो होगा। पॉज करो फटाफट से बताओ क्या आंसर हो सकता है। आई होप कि तुमने सॉल्व कर लिया होगा इसको, फटाफट से सॉल्यूशन देखते हैं। ये सॉल्यूशन क्या कहता है, पावर का फॉर्मूला क्या लिखूंगा यहाँ पे, power is equals to kinetic energy of water flowing per second, ये आपकी काइनेटिक आपकी पावर हो रही होगी, ठीक है। तो मतलब पावर क्या हो गया आपका बताओ, half into area cross section, area of cross section into density into velocity का क्यूब, ये आपका फॉर्मूला बन गया एक पावर का। नहीं पता तो इसको याद भी आप कर सकते हो डायरेक्टली, बहुत ही मैंने बस उसको इन इस आपके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन और डेंसिटी के टर्म्स में लिख दिया है, है ना, जो जो आपको क्वेश्चन में गिवन था मैंने उसके टर्म्स में आपका ये फॉर्मूला बना दिया है। आई होप कि तुम्हें समझ में आ गया होगा, दिख रहा होगा। बस आपको सारी वैल्यूज इसमें रखनी है, फटाफट वैल्यू रखते हैं फटाफट से। Half into fifty into five into thousand आप इंटू टू की पावर आपकी थ्री वॉट, क्योंकि पावर निकाल लें हम, ठीक है, दिख रहा है ना, एक सेकंड हो गया, इसको इधर कर देता हूँ थोड़ा, लो दिख रहा है ना, हाँ ठीक है, आओ सॉल्व करो इसे, टू से एक ही टू का टू टू फोर, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव ज़ा, ठीक है, तो ये आपकी आ गई directly ten to the power six watt आ गई आपकी, है ना। सॉल्व करना है, ट्वेंटी पावर सिक्स वॉट आ गया आपका। तो मैं लिख सकता हूँ वन मेगा वाट के इक्वल, वन मेगा वाट के इक्वल, तो ये आपको ऑप्शन भी दे रखा होगा शायद, ये रहा, दिख गया, ऑप्शन दे रखा है आपका वन मेगावाट। आई होप तुम्हें ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो बहुत बेसिक से चैप्टर था, मेनली फॉर्मुलेज आपको इस चैप्टर के अंदर देखने को मिले। आई होप कि तुम्हें चीज़ समझ में आ गई होगी। नए हो चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों में शेयर कर दो। जो होमवर्क क्वेश्चन दिया था फटाफट कमेंट में जाके बताओ उसका क्या आंसर है, एंड मेरी तरफ से हार्ट मिलेगा जिसका आंसर सही रहेगा। मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर दो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। हमारे नोट्स, इन नोट्स को प्लीज़ एक्सेस कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर वन इन्हीं नोट्स का दे रखा है, फिजिक्स इलेवेंथ नोट्स, बाकी केमिस्ट्री की नोट्स भी आप जाके हमारे एक्सप्लोर कर सकते हो। सारे आपको यहाँ पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में दे दूंगा, जाओ फटाफट चेकआउट करो। मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, स्टे गुड बाय, बाय बाय।